Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं piles के लिए दो बहुत ही बढ़िया होम रेमेडीज़ के बारे में। ये जो होम रेमेडीज़ आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, इनमें से पहली होम रेमेडी तो ऐसी है जो कि आप खुद ही अपने आप अपने घर पे तैयार कर सकते हैं और इसको रोज़ाना बड़ी आसानी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जो इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगी वो है एक ayurvedic medicine जो कि अगेन piles के लिए एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है, जिसको कि आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं और पुरानी से पुरानी piles के सिम्टम्स को और उसकी जड़ को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दोनों ही चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, piles एक बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग डिजीज़ है जिसमें आपके एनस के यानी आपकी जो लेटरिन करने की जगह होती है उसके आसपास की जो नसें होती हैं वो स्वेल कर जाती हैं, फूल जाती हैं और वहाँ पर एक मस्से की शक्ल ले लेती हैं। इस मस्से में आपको बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है, चलने फिरने में आपको डिस्कम्फर्ट का सामना करना पड़ सकता है। बहुत सारे लोगों को वहाँ पर जो है इचिंग होने लगती है, बहुत ज़्यादा खुजली होने लगती है। कुछ लोगों को पेन इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वो चल फिर भी नहीं पाते हैं और कुछ लोगों के अंदर डिस्चार्ज शुरू हो जाता है, जैसे कि बहुत सारे लोगों में म्यूकस का डिस्चार्ज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बादी बवासीर, और कुछ लोगों में जो है वो ब्लीडिंग होने लगती है जिसको हम लोग बोलते हैं खूनी बवासीर। दोस्तों, piles के बारे में जनरलाइज्ड इन्फॉर्मेशन तो बहुत सारी अवेलेबल है, जैसे कि आपको फाइबर ज़्यादा खाना चाहिए, जैसे कि आपको सब्जियां ज़्यादा खानी चाहिए, जैसे कि आपको मिर्च मसालों का परहेज़ रखना चाहिए वगैरह वगैरह। लेकिन स्पेसिफिकली कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके piles के ऊपर स्पेसिफिकली टारगेट करती हैं और आपको बहुत ज़्यादा जल्दी आराम देती हैं, इन चीज़ों के बारे में ज़्यादातर लोगों को मालूम नहीं है। piles के बारे में एक और बहुत बड़ी अवधारणा है कि आपको इसके लिए सिर्फ और सिर्फ सर्जरी ही करानी चाहिए, सर्जरी ही इसका एकमात्र सॉल्यूशन है। दोस्तों, ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि सिर्फ 10% केसेस ही ऐसे होते हैं piles के जिसमें आपको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। बाकी के जो 90% केसेस होते हैं उनमें आप बिना सर्जरी के सिर्फ कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट्स की मदद से भी अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। और वैसे भी piles की सर्जरी कोई श्योर शॉट सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि सर्जरी कराने के बाद भी आपकी जो piles के मास है वो दोबारा से बढ़ जाता है और आपकी प्रॉब्लम्स वापस से आ जाती है। दोस्तों, हाल ही में हुई कुछ स्टडीज़ में ये पाया गया है कि दो ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं नेचुरल जो कि आपके स्पेसिफिकली टारगेट करते हैं पाइल मास को और आपको परमानेंट इरिवर्सिबल रिजल्ट्स देते हैं और पूरी सेफ्टी के साथ देते हैं। इन दोनों एंटीऑक्सीडेंट्स का नाम है हेस्पेरिडिन और डायोस्मिन।
I am sure ये दोनों नाम सुन के आप अब थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होंगे और आपको लग रहा होगा कि भला ये क्या भला है, क्या है ये हैस्पेरिडिन और डायोस्मिन, इन्हें कहाँ से हम लेंगे और ये क्या बोल रहे हैं डॉक्टर साहब। बेसिकली ये जो दोनों एंटीऑक्सीडेंट्स हैं दोस्तों, इनका नाम याद करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज इस वीडियो में जो होम रेमेडी मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें ये दोनों ही एंटीऑक्सीडेंट्स आपको भरपूर मात्रा में मिल जाएंगे। दोस्तों आज की जो होम रेमेडी है हमारी, उसमें बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है नींबू। और नींबू के अंदर आपको ये दोनों ही एंटीऑक्सीडेंट्स यानी डायोस्मिन और हैस्पेरिडिन खूब भरपूर मात्रा में मिल जाते हैं। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो जो स्किन होती है यानी जो छिलका होता है नींबू का, इसके अंदरूनी सतह पे जो एक वाइट सा पोर्शन होता है, अगर आप नींबू को काटेंगे तो आप देखेंगे कि उसके छिलके के नीचे एक वाइट सा पोर्शन होता है। इस वाइट पोर्शन के अंदर ही बेसिकली ये हैस्पेरिडिन और डायोस्मिन पाए जाते हैं। तो आपको क्या करना है, इस होम रेमेडी में आपको नींबू का रस नहीं लेना है, आपको पूरा नींबू लेना है छिलके समेत और उसको इस्तेमाल करना है। अब इस होम रेमेडी को बनाने का तरीका क्या है वो आप समझ लीजिए। आपको क्या करना है, आपको एक नींबू लेना है और उसको आपको टुकड़ों में काट लेना है। ये टुकड़े जो आपको काटने हैं ये छिलके समेत काटने हैं। इन टुकड़ों को काटने के बाद आपको एक ब्लेंडर लेना है और उसमें ये नींबू के टुकड़े डालने हैं और उसमें आपको डालना है आधा ग्लास पानी। इसके साथ एक चीज़ और है जो इसमें आपको मिलानी है, वो है स्प्राउट्स। अब ये स्प्राउट्स जो हैं वो आप कोई से भी ले सकते हैं। स्प्राउट यानी अंकुरित कोई भी चीज़, अंकुरित दालें या अंकुरित अनाज, इसको स्प्राउट बोलते हैं। तो आप कोई सा भी ऐसा अंकुरित अनाज ले सकते हैं, चाहे आप मूंग की दाल को अंकुरित कर सकते हैं, चाहे आप चने को अंकुरित कर सकते हैं, या आप किसी भी और चीज़ को जो आपको पसंद हो उसके स्प्राउट्स आप ले लीजिए एक कटोरी। और इस एक कटोरी स्प्राउट्स को आपको इस ब्लेंडर के अंदर पानी और नींबू के साथ मिला देना है। इन तीनों चीज़ों को आप अच्छी तरह से ब्लेंडर में ब्लेंड करिए और इसका एक स्मूदी टाइप का बना लीजिए और इसको ग्लास में निकाल लीजिए और इसको पीना शुरू कर दीजिए। अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, आपको सिम्टम्स बहुत ज़्यादा सीवियर हैं, तो शुरुआत में मैं रिकमेंड करता हूँ आपको रोज़ाना इसको करीब दो से तीन टाइम लीजिए। जब आपकी प्रॉब्लम थोड़ी कम होने लगे, आपके सिम्टम्स में आपको आराम मिलने लगे, तो उसके बाद आप इसको दिन में एक बार, उसके बाद जब और आपको आराम मिले तो हफ्ते में तीन बार यानी हर अल्टरनेट डे, और उसके बाद आप हफ्ते में एक बार इसको ले सकते हैं मेंटेनेंस के तौर पे। ये एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है दोस्तों, जिससे आपकी piles के ऊपर बहुत ज़्यादा आपको इफेक्ट मिलता है, बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। आपकी जो पाइल का मास है वो भी श्रिंक होने लगता है। जो सिम्टम्स Piles से एसोसिएटेड होते हैं, पेन, इचिंग, बर्निंग वगैरह के, कॉन्स्टिपेशन वगैरह के, उसमें भी आपको आराम मिलता है। और जो स्प्राउट्स हैं इनसे आपको और भी फ़ायदे मिलते हैं, क्योंकि स्प्राउट्स के अंदर न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। दूसरी रेमेडी जो कि आपको piles के लिए इस्तेमाल करनी है वो है PF-90।
और PF-90 Boost. दोस्तों, ये एक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है जो कि हर तरह की piles के लिए डिज़ाइन किया गया है। इन दोनों मेडिसिन को जब आप साथ में लेंगे तो उससे आपको हर एक तरह की, चाहे आपको खूनी बवासीर हो चाहे आपको बादी बवासीर हो, दोनों में आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। PF-90 जो है दोस्तों, बेसिकली इसके अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, इसमें रसौत डाला जाता है, इसके अंदर मुकिल डाला जाता है, इसके अंदर नीम डाला जाता है, इसके अंदर बकायन डाली जाती है और इसके अंदर कीकर का गोंद या और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये सभी वो इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि पूरी तरह से जाने माने हैं, जो कि पूरी तरह से आयुर्वेदिक टेस्ट के अकॉर्डिंगली प्रूवन है कि आपकी piles के मांस को सुखा देते हैं, आपकी piles के अंदर जो इचिंग और बर्निंग का सेंसेशन रहता है उसको कम कर देते हैं और इसके साथ साथ आपको कॉन्स्टिपेशन में भी रिलीफ देते हैं, या ब्लीडिंग या non bleeding piles में अगर आपको खून जाता है या वहाँ से मवाद जाता है तो उसको भी कम कर देते हैं। और अल्टीमेटली जो आपके पाइल के मांस होते हैं, जो मस्से होते हैं, वो सूखने लगते हैं और श्रिंक होके झड़ जाते हैं और आपको परमानेंट रिजल्ट्स मिलते हैं। ये पूरी तरह से सेफ और effective ट्रीटमेंट है piles के लिए। इसमें PF-90 के साथ एक और मेडिसिन आपको मिलती है PF-90 Boost से, जैसा कि मैंने आपको बताया। और ये बूस्ट, जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है, ये PF-90 के इफिकेसी को और ज़्यादा बढ़ा देती है। इन दोनों को जब आप साथ में लेते हैं तो आपको हर एक लक्षण में आराम मिलता है और ना सिर्फ लक्षणों में बल्कि आपकी piles की जो जड़ होती है वहाँ पर ये काम करते हैं और आपको परमानेंट रिजल्ट्स देते हैं। आपका डाइजेशन भी इससे इम्प्रूव हो जाता है, आपके जो मोशन है वो भी सॉफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से इरिटेशन कम होता है, दर्द कम होता है और बाकी भी जितने प्रॉब्लम्स आपको एसोसिएटेड होती हैं piles के साथ, उन सभी में आपको आराम मिलता है। इस मेडिसिन को लेना भी बहुत ज़्यादा आसान है। इसमें आपको ये दो मेडिसिन जो मिल रही हैं, PF-90 और PF-90 Boost, दोनों में से एक एक टैबलेट आपको लेनी होती है दिन में तीन टाइम, यानी सुबह नाश्ता करने के आधा घंटे बाद आप दोनों में से एक एक गोली ले लीजिए, दोपहर का खाना खाने के बाद ले लीजिए और फिर रात का खाना खाने के बाद भी इन दोनों को साथ में आप ले लीजिए। अगर आप हल्के गर्म पानी से इनको इस्तेमाल करते हैं तो आपको रिजल्ट्स और ज़्यादा बढ़िया मिलेंगे। और इनके साथ थोड़ा सा परहेज़ बस आपको करना है बादी चीज़ों का, ज़्यादा तेज़ गर्म मसालों का, मिर्चों का और तंबाकू का या अल्कोहल का। दोस्तों, ये ट्रीटमेंट आपको करीब करीब तीन महीने ज़रूर लेना चाहिए। डिपेंड करता है कि आपकी कितनी पुरानी बवासीर है। अगर बहुत ज़्यादा पुरानी प्रॉब्लम है, आप ऑलरेडी सर्जरी करा चुके हैं या आपके प्लानिंग है सर्जरी की, थर्ड ग्रेड से भी आगे आपकी प्रॉब्लम बढ़ चुकी है, तो उस केस में आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा भी लग सकता है। लेकिन अमूमन एक एवरेज मॉडरेट कैटेगरी की सीवियरिटी में आपको करीब तीन महीने इसको इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। PF-90 package को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो इनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहाँ से क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं और इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं।
मैं पहले भी इन मेडिसिन के बारे में यानी PF-90 के बारे में आपको बता चुका हूँ और बहुत सारे लोगों ने इसको मेरे रिकमेंडेशन के बाद इस्तेमाल किया है और जो मुझे फीडबैक मिली है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो एक बार आप भी इसको ट्राई करिए। अगर आप सब कुछ ट्राई कर चुके हैं, आप सर्जरी भी करा चुके हैं या फिर आप हार चुके हैं और आपने सोच लिया है कि अब आपको piles के साथ ही जीना है, तो आप एक बार इस ट्रीटमेंट को ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure आप डिसअपॉइंट नहीं होंगे। दोस्तों, piles जैसा कि आप जानते हैं एक बहुत गंभीर समस्या है और अक्सर लोग इसमें इसलिए परेशान ज़्यादा रहते हैं क्योंकि वो शर्माते हैं, शुरुआती दौर में इलाज ही नहीं करते हैं और इसी वजह से अंदर अंदर आपकी प्रॉब्लम बढ़ती रहती है। इसलिए अगर आपको piles है, चाहे बिल्कुल शुरुआत है या बहुत सीवियर कैटेगरी का है, तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, शर्माना नहीं है। प्रॉपर जानकारी जुटाएं, सही चीज़ों का इस्तेमाल करें, सही इलाज कराएं और सबसे बड़ी बात, अपनी दिनचर्या को, अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें, उसको सुधारें ताकि आपकी जो प्रॉब्लम है piles की वो पूरी तरह से ठीक हो सके। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए। इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.